मिस्टर कूल कप्तान का जनम दिन आज जाने क्रिकेट के अलावा कैसा है इनका मिजाज आज MS धूनी का 43 वा जनम दिन है और आज हम आपको उनके जीवन से जुड़ी कुछ खास बाते बताएंगे जो शायद आप नहीं जानते होंगे दोस्तों आपको बता दे कि धूनी एक सफल बल्लेबाज और विकेट कीपर है चिनकी बराबरी पर अभी तक कोई आ पाया नहीं और नहीं आ पाएगा इस बीच हम आपको इस खबर में बताते हैं दोनी के रिकॉर्ड्स के बारे में और उन्हें कितने पुरसकारों से सम्मानित किया जा चुका है MS दोनी का जन्म साथ जून 1981 को रांची बिहार में हुआ था अपनी महनत परतीबा और जुनून से दोनी ने चोटे शहर से होने के बावजूद लोगों को काफी परभावित किया दोनी भारती क्रिकेट टीम के कप्तान बने टीम इंडिया के कप्तान के तोड़ पर उन्हें ICC T20 विशुकप, ICC ODI विशुकप और ICC Champions टॉफी जीती बल्ले से और कप्तान के तोड़ पर उनकी एविशुनी और प्लब्दियों के लिए फैंस उन्हें काफी पसंद करते हैं इसके अलावा आज हम आपको माही की जिन्दगी से जुड़ी कुछ खास बाते बताने जा रहे हैं जो शायद फैंस जानते हों क्रिकेट के पिच पर चोटे चखते लगाने वाले माही को क्रिकेट का शोक रही था धोनी को फुटबॉल खेलना बहुत पसंद था लेकिन किसमत को कुछ और मंजूर था माही अपने स्कूल के दिनों में फुटगॉल और बेंट पिंटन खीला करते थे माही के नाम तीन ICCC ट्रॉफी जीतने का रिकॉर्ड है माही ने साल 2007 में ICC T20 वर्लकप साल 2021 में ICC ODI वर्लकप और साल 2013 में चैंपेंज ट्रॉफी जीती ऐसा अनोखा कारणामा करने वाले धुनी भारती कप्तान की साथ साथ दुनिया के एक लोकते कप्तान है दोस्तों आपको बता दे कि MS धुनी ने कुल 538 इंटरनेशनल मैचों में 155 स्टपिन की है ये रिकॉर्ड आज तक धुनी को छोड़ कर कोई नहीं बना पाया टीम इंडिया के लिए बतोर फिकेट कीपर बल्ले बाच खेलते हुए MS धुनी ने साल 2005 में श्री लंका के खिलाफ 183 रड़ों की आतिशपारी खेली थी इस दोरान MS धुनी के बल्ले से 15 चुक्के और 5 गगन चुम्बी छक्के भी निकले थे यहें धुनी का वंडे में सरवच्च वैक्तिगत स्कोर भी है MS धुनी को दो बार ICC Player of the Year चुना गया है ऐसा करने वाले माही पहले खिलाडी है क्रिकेट के अलावा धुनी को बाइक चलाना भी बहुत पसंद है धुनी जब भी क्रिकेट से दूर होते हैं तो अकसर अपनी बाइक लेकर निकल जाते हैं और राची की सडकों पर घुमते हैं धुनी के पास एक गेराज भी है जहां धुनी ने अपनी पसंद के एक दरजन से ज़्यादा बाइक रखी है साल 2018 में MS भूनी को भारत का तीसरा सर्वुच्य नागरिक पुरुसकार पद में भूशन मिला है साल 2009 में धुनी को भारत के चोटी सर्वुच्य नागरिक पुरुसकार पद में स्रिश्रे सम्मानित किया गया था इसके इलावा साल 2007-2008 में दोनी को खेलों में उपलब्दी के लिए भारत का सरुच्य सम्मान राजी उबांदी खेल रजनपुरसकर दिया गया था दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेट करें चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद